किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे लहसुन की खेती के बारे में। अगर आप लहसुन की खेती आपके 80 दिन की हो गई है तो 80 दिन की अवस्था पर लहसुन की फसल में कौन-कौन सी गलतियाँ नहीं करना चाहिए। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी ने जल्दी से जल्दी ऊटी लहसुन की बुआई की होगी और अभी सभी किसान भाई लोगों के ऊटी लहसुन 70 से 80 दिनों के करीबन चल रहा है। इस अवस्था पर किसान भाई लोग लहसुन की फसल में कुछ गलतियाँ कर बैठते हैं, जिससे कि उन गलतियों की वजह से किसानों को समय पर उचित पैदावार नहीं मिल पाती है, उचित पैसों की आमदनी नहीं हो पाती है, लहसुन की फसल कई गलतियों से ख़राब भी हो सकती है। तो इन कुछ गलतियों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो पूरा जरूर देखें ताकि पूरी जानकारी मिले। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं, जिस पर तमाम प्रकार की कृषि संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। अगर हम बात करें तो जब लहसुन 80 दिन का हो जाता है उस समय पर कुछ गलतियों के बारे में, तो पहली गलती करते हैं किसान भाई लोग इस समय पर भी यूरिया खाद का उपयोग कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों 80 दिन की अवस्था पर ऊटी लहसुन में यूरिया खाद की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि इस समय पर लहसुन में कंद का निर्माण बढ़ना प्रारंभ हो जाता है। तो अगर यूरिया खाद डालेंगे तो पौधे की ऊपरी ग्रोथ बढ़ेगी, ना कि कंद का विकास बढ़ेगा। तो इस समय पर आप यूरिया खाद का प्रयोग ना करना चाहिए। यूरिया खाद के बजाय इस समय पर आप कैल्शियम नाइट्रेट या श्री राम एनर्जी का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि उसमें कैल्शियम होता है तो पौधे के कंद का विकास बढ़ाने में मदद करेगा। तो इस समय पर आप यूरिया का प्रयोग ना करके एनर्जी का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरी गलती किसान भाई लोग एमओपी का प्रयोग, मतलब किसान भाई लोग सभी जानते हैं कि पोटास के प्रयोग से जो लहसुन का कंद होता है वह बड़ा होता है, यह बात बिल्कुल सही है। लेकिन अगर कृषि वैज्ञानिकों के अनुसार बताया जाए तो एमओपी पोटास जो खाद होता है यह मिट्टी में बहुत ही ज़्यादा जल्दी से गल नहीं पाता है, गलने के लिए इसको ज़्यादा टाइम लगता है। इसलिए आपको अपनी लहसुन की फसल में एन पी के जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करना चाहिए। यह पानी में हंड्रेड परसेंट घुलनशील खाद होता है और आसानी से घुल जाता है और आपकी फसल में भी अच्छा काम करता है। तो इसलिए एम ओ पी खाद का प्रयोग ना करके आप एन पी के जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करें। अगली गलती करते हैं किसान भाई लोग कंद बनते समय भी जल्दी जल्दी सिंचाई करते हैं। तो एक बात विशेष ध्यान रखें कि कंद बनने की अवस्था आ गई है तो आप लहसुन की फसल में ताव लगाना चाहिए। ताव लगाने के बाद ही आप लहसुन की सिंचाई करें। जल्दी जल्दी सिंचाई करेंगे तो लहसुन में पीलापन आ जाएगा। पीलापन आने से आपके लहसुन के कंद के ऊपर भी प्रभाव देखने को मिलेगा। तो इस विशेष बात का ध्यान रखें। कुछ किसान भाई लोग अगली गलती करते हैं, लहसुन में पीलापन आ रहा है तो कुछ दवाइयों का स्प्रे कर देते हैं। तो जैसा कि दोस्तों लहसुन की वृद्धावस्था आएगी, लहसुन में कंद बनना प्रारंभ हो जाएगा, उस समय पर लहसुन की फसल में अनेक प्रकार का पीलापन देखने को मिलेगा। तो आपको पीलापन से घबराने की बात नहीं है, किसी भी प्रकार का पीलापन के लिए आपको स्प्रे नहीं करना है। केवल इस समय पर आपकी फसल में थ्रिप्स का अटैक हो रहा है, कीट का अटैक हो रहा है, मोइले का अटैक हो रहा है, इसके लिए आप कीटनाशक का प्रयोग जरूर कर सकते हैं, लेकिन आपको इसमें फंगिसाइड या टॉनिक मिलाने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप लास्ट में स्प्रे कर रहे हैं और आपने ऊटी लहसुन बाया है तो आप इस समय पर सिजेंटा कंपनी का चमत्कार पीजीआर, गार्डा कंपनी का आप चमत्कार या आप बीएसएफ कंपनी का ल्यूयोसिन पीजीआर, इन तीनों में से किसी भी बेस्ट पीजीआर का प्रयोग करके आप ऊटी लहसुन की कंद की पैदावार को बढ़ा सकते हैं। तो इस पीजीआर के प्रयोग से लहसुन के कंद का आकार बढ़ेगा, लहसुन में चमक आएगी, लहसुन की क्वालिटी बढ़ेगी। तो आप इन पीजीआर का प्रयोग करके भी आप लहसुन की अधिक से अधिक पैदावार निकाल सकते हैं। तो ये कुछ बातें हैं, कुछ गलतियां हैं जो कि किसान भाई लोगों को नहीं करना चाहिए। आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।